Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की collective reading है और कुछ भी आज शुरू करने से पहले जितने भी लोग ईद सेलिब्रेट कर रहे हैं, आप सब लोगों को मेरी तरफ से बहुत बहुत ईद मुबारक। I really hope ये दिन आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा खुशियाँ लेकर आए। सो, आज के दिन मैं nocontact reading कर रही हूँ, ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए जो अपने पार्टनर से सेपरेशन में हैं, दूर हैं और उनको मिस कर रहे हैं। सो, इस वजह से आज nocontact reading मैं कर रही हूँ। सो, इस nocontact में आपके पर्सन आपके लिए कैसा फील कर रहे हैं, क्या सोच रहे हैं, और स्पेशली जो लोग ईद सेलिब्रेट कर रहे हैं, क्या वो इस मौके पर आपको मिस कर रहे हैं या नहीं, आपसे बात करना चाहते हैं या नहीं, ये हम जानेंगे। सो, ये रीडिंग timeless है। अगर आप इसको ईद के बाद देखेंगे, यानी आज के बाद देखेंगे तो भी अप्लाई हो सकती है, क्योंकि ये timeless रीडिंग है। सो, मैं हमेशा आपसे कहती हूँ कि कार्ड्स पॉसिबिलिटीज़ बताते हैं, आपकी Final Destination सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है, सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है कि फाइनली आपकी लाइफ में क्या होना है। इसलिए आप लोगों ने अपने दिल और दिमाग को ओपन रखकर इस रीडिंग को देखना है। इसके अलावा मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं, thank you so much आप सबके प्यार और सपोर्ट के लिए। I truly deeply appreciate each one of you and I love you all. So अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर, आपने भी इसको सब्सक्राइब करना नहीं भूलना। पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा और share भी कर दीजिएगा। सो, अब हम स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम आपके कनेक्शन की ओवरऑल एनर्जी देखेंगे। सो सिक्स कार्ड्स होंगे आपके कनेक्शन की ओवरऑल एनर्जी के लिए। सो, ज़रूरी नहीं है कि आप लोग ईद के ही पॉइंट ऑफ व्यू से इस रीडिंग को देखें। जो लोग ईद नहीं भी सेलिब्रेट कर रहे हैं उनके लिए भी ये रीडिंग है। सो लेट्स स्टार्ट. सबसे पहले हमारे पास एक कमिटमेंट। सो ऑब्वियसली आप लोग मे बी कमिटमेंट चाहते हैं, आपके पर्सन मे बी कमिटमेंट के लिए रेडी नहीं है बिकॉज उनके कंट्रोल इश्यूज़ हैं, उनको लगता है कि कंट्रोल ज़िंदगी का ख़त्म हो जाता है, मे बी फ्रीडम चली जाती है। सो शायद वो रेडी नहीं है शादी के लिए। हमारे पास है warrior, one sided, memories of love and opportunity. So I feel के बड़ा ही क्लियर हमारे पास मैसेज है। With the memories of love, आप दोनों ही आज एक दूसरे को मिस कर रहे हैं, nocontact में मिस कर रहे हैं एक दूसरे को, बट आपको फील होता है कि एफर्ट जो है वो वन साइडेड है। मे बी आप ज़्यादा इन्वेस्ट कर रहे हैं, आपको फील होता है, और आपके पर्सन भी ये फील करते हैं कि आप बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट कर रहे हैं, वो उतना नहीं कर रहे हैं। आपको उनसे कनेक्ट करने की अपॉर्चुनिटी मिलेगी, उनसे बात करने की अपॉर्चुनिटी, मे बी उनसे मुलाकात करने की अपॉर्चुनिटी आपको डेफिनेटली मिलेगी।
इसका ये मतलब है। So with the warrior I feel maybe आपके पर्सन ने लाइफ में बहुत ज़्यादा स्ट्रगल uh, की है एंड मे बी आपने भी अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा स्ट्रगल की है। But with the warrior I also feel के uh, आप इस कनेक्शन के लिए फ़ाइट करना चाहते हैं, आपको इंतज़ार है कि वो कब इस कनेक्शन के लिए फ़ाइट करेंगे। So let's see. Overall I feel कि आप चाहते हैं कि ये इंसान आपसे कमिट करें, बट मे बी वो इस वक्त कमिट नहीं कर रहे हैं आपसे। अगर आप उनके साथ कमिटेड रिलेशनशिप में भी हैं तो भी आपको लगता है कि एफ़र्ट्स वन साइडेड हैं, वो कमिट आपसे करने के बावजूद भी उतनी एफ़र्ट्स नहीं करते हैं जितनी आप करते हैं। सो चीज़ें फिर भी वन साइडेड फील होती हैं आपको। लेट्स सी ये इंसान इस nocontact में आपके लिए क्या फील कर रहे हैं, उनकी फीलिंग्स, उनकी थॉट्स क्या हैं nocontact में। चैनल मैसेजेस भी हम लेंगे। सो, सबसे पहले हमारे पास है फोर ऑफ सोर्ड्स। इसके बहुत से मीनिंग्स हैं। हो सकता है कि ये इंसान थोड़े से बीमार हों। Eight of wands, two of wands, ten of pentacles. Bottom of the deck पर हमारे पास है द हेरोफेंट। वाओ, ये बहुत पॉजिटिव एनर्जी है। सो आई फील कि आपके पर्सन माइंड मेकअप कर रहे हैं। इस nocontact में वो बहुत ज़्यादा शादी के बारे में, कमिटमेंट के बारे में सोच रहे हैं, क्योंकि ये दोनों कमिटमेंट के शादी के कार्ड्स हैं। यहाँ पर Taurus, Virgo, Capricorn, Aries, Leo, Sagittarius, Taurus specially बहुत स्ट्रॉन्ग है। लीब्रा, जेमिनी, एक्वेरियस भी आप ऐड कर लें। लेकिन मैं हमेशा आपसे कहती हूँ कि आपने एनर्जी पे फोकस करना है। अगर एनर्जी आपसे मैच होती है तो बिल्कुल आपकी रीडिंग है। स्टार साइंस को लेकर आपने परेशान नहीं होना है। सो इस nocontact में आपके पर्सन बहुत ज़्यादा डीपली सोच रहे हैं, बहुत आ, उन्होंने सोचा है कमिटमेंट के बारे में, सेटल डाउन होने के बारे में। ये इंसान आपके साथ लॉन्ग टर्म चलना चाहते हैं। नो मैटर what, आपके दरमियान जितनी भी ज़्यादा लड़ाई हुई, आप लोग nocontact में गए, जो कुछ भी आप लोगों ने एक दूसरे को कहा, जितना भी गुस्सा किया, आई फील ये इंसान आपके साथ कमिटेड हैं, ये इंसान आपके साथ चलना चाहते हैं। हो सकता है कि वो अपने आप को अच्छे वे में एक्सप्रेस नहीं कर पाते हैं, अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस नहीं कर पाते हैं, आ, आपके लिए you know उस तरह से नहीं कुछ भी कर पाते हैं जो आप चाहते हैं, जो आप उनसे एक्सपेक्ट करते हैं कि उनकी एनर्जी हो, लवी डवी हो, उस तरह शायद वो नहीं हो पाते हैं। बट आई फील कि डीप इन देयर हार्ट ये इंसान आपके साथ लॉन्ग टर्म चलना चाहते हैं, आपके साथ लॉयल हैं, कमिटमेंट फील करते हैं। वो फील करते हैं कि वो आपसे कमिट कर चुके हैं, चाहे अभी थ्री डी में नहीं किया है, बट सोच वो रहे हैं कि अब उन्होंने आपसे कमिट करना है। वो सोचते हैं कि उन्होंने आपके साथ सेटल डाउन होना है, अब ये फ़ैसला उनको ले लेना चाहिए। वो डिसाइड कर रहे हैं, डिसाइडिंग फेज़ में है। एंड आई फील कि ऑलमोस्ट उन्होंने अपना माइंड मेकअप कर लिया है। दे नो कि ज़िंदगी भर आप लोग इस तरह नहीं चल सकते हैं, डेट नहीं कर सकते हैं, ज़िंदगी भर ये सब नहीं चल सकता है।
ऑफिशियल करना पड़ेगा, चीज़ों को आगे लेकर जाना पड़ेगा, सारी उम्र ये सब नहीं चलेगा। सो I feel कि इस nocontact में आपके पर्सन ने बहुत ज़्यादा कमिटमेंट के बारे में सोचा है, सीरियसली सोचा है। उन्होंने अपने आप से सवाल किया है कि क्या मुझे कमिट करना चाहिए, मेरे लिए कितनी इंपॉर्टेंट है कमिटमेंट, मेरे लिए ये रिश्ता कितना इंपॉर्टेंट है। उन्होंने अपने आप से ये सवालात किए हैं, उन्होंने बहुत सोचा है इस बारे में और वो ख़ुद को प्रिपेयर कर रहे हैं। इस nocontact में ये इंसान ख़ुद को प्रिपेयर कर रहे हैं। अगर बहुत जल्द आपसे शादी नहीं भी करेंगे, एटलीस्ट वो आपसे बहुत जल्द जब कम्युनिकेट करेंगे तो वो ये ज़रूर कहेंगे कि वो आपसे कमिटेड हैं, वो आपसे वादा ज़रूर करेंगे शादी का। I really feel ये जो कमिटमेंट का कार्ड है, और फिर देखिए ये दोनों कमिटमेंट के कार्ड्स हैं। I feel कि ये इंसान आपसे प्रॉमिस ज़रूर करेंगे, जिससे आपके दिल को एक तसल्ली हो जाएगी कि चलो ये इंसान मेरे साथ है, मेरा है या ये मेरी है, इसने मुझसे वादा कर लिया है। सो आपके दिल को एक एक तसल्ली हो जाएगी। I feel ये इंसान, इन्होंने बहुत सोचा है। आ, हो सकता है वो आपको कहेंगे ये जब आपसे बात होगी कि वो आपसे वादा करते हैं, मे बी टाइम फ्रेम भी आपको दे दें कि इतने टाइम में हम शादी कर लेंगे, अम, तब तक हमने इस बारे में बहस नहीं करनी है, लड़ना नहीं है, हम शादी ज़रूर करेंगे, थोड़ा सा टाइम मुझे दे दो, कुछ इस तरह की बात वो करेंगे। हो सकता है आपने ऑलरेडी बहुत टाइम उन्हें दिया है, कुछ लोगों का रिलेशन हो सकता है दस साल चलाओ, किसी का छः साल, पाँच साल, चार साल, जो भी टाइम हुआ है, बस थोड़ा टाइम ये इंसान आपसे और मांगेंगे। सो आई फील कि कोई ना कोई वादा आपसे वो ऐसा करना चाहते हैं कि जिससे आपके दिल को तसल्ली भी हो कि वो आप ही के हैं, आपसे कमिटेड हैं। सो मुझे मूवमेंट होती भी ज़रूर नज़र आ रही है। And with the eight of wands obviously इंसान आपसे कम्युनिकेट करेंगे, करना चाहते हैं। सो वो यही सोच रहे हैं कि उन्होंने अब आपसे क्या कहना है, कैसे कहना है, सब कुछ वो सोच रहे हैं। सो ये इंसान ऑलमोस्ट डिसाइड कर चुके हैं कि इन्होंने चीज़ों को कैसे आगे लेकर जाना है। सो बेसिकली ये इंसान कमिटमेंट के बारे में सोच रहे हैं। Let's see ये इंसान इस nocontact में आपके लिए और क्या फील कर रहे हैं। सो ये अटैचमेंट का कार्ड डेविल एनर्जी थी। हो सकता है कि आपके पर्सन की कोई है अटैचमेंट जो वो ख़त्म करना चाहते हैं, कोई टॉक्सिक अटैचमेंट ख़त्म करना चाहते हैं जो वो। We have sixth chakra number forty, ये है third eye chakra, intuition, guidance, higher self. ये है number forty three, man holding a coin again. ये बड़ी स्टेबल एनर्जी है, ये हस्बैंड वाइफ मटेरियल कार्ड है, आप लोगों को पता है, ये किंग ऑफ पेंटिकल्स है I think. सो ये इंसान आपको ऑफर करना चाहते हैं रियल कनेक्शन, कमिटमेंट आपसे करना चाहते हैं। सो ये इंसान आपको ऑफर करेंगे नया स्टार्ट और बड़ा स्टेबल नया स्टार्ट, आपसे वादा करेंगे। अगेन वही एनर्जी आ रही है कि ये इंसान बहुत जल्द आपसे वादा करेंगे कि वो आपके साथ लॉन्ग टर्म चलना चाहते हैं और आपका इनके साथ एक साइकिक कनेक्शन भी है। आपको फील होता है कुछ ना कुछ, आपको फील हो जाता है।
जो भी होने वाला होता है या आपको महसूस होता है कि ये इंसान ऐसा फील कर रहे होंगे या ये ये कहने वाले हैं और फिर वो वो कह देते हैं। सो, एक साइकिक कनेक्शन आपका है उनके साथ, एक अंडरस्टैंडिंग का लेवल आपका बिल्ड हो चुका हुआ है उनके साथ। आप काफ़ी चीज़ें वो जो नहीं भी कहते हैं आपसे वो आप अंडरस्टैंड कर लेते हैं। सो आई रियली फील कि उस लिहाज से काफ़ी आपका स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है। सो, देखते हैं और आपके पर्सन आपके लिए कैसा फील कर रहे हैं इस nocontact में और क्या सोच रहे हैं। अभी हम चैनल्ड मैसेजेस भी लेंगे, आपके लिए गाइडेंस भी लेंगे, देखेंगे आपके पर्सन का नेक्स्ट एक्शन क्या है, सब देखेंगे आज हम। सो, इसके ऊपर है न्यू लाइफ और ये है number 39 and milk and honey number 51। So again I feel कि ये टेन ऑफ कप्स है या टेन ऑफ पेंटिकल्स है, इन्हीं दोनों में से एक कार्ड है। सो, यही uh, बात बार बार रिपीट हो रही है कमिटमेंट के हवाले से। आपके पर्सन ये सोच रहे हैं कि आप दोनों बहुत कंपेटेबल हैं, बहुत अच्छा आपका कपल है, अंडरस्टैंडिंग बहुत अच्छी है और आपके साथ वो नई ज़िंदगी शुरू करना चाहते हैं। It will take some time, again अभी बिल्कुल हो सकता है वो रेडी नहीं है, बट उनके जहन में ये प्लानिंग चल रही है, उनके जहन में वो प्लान ज़रूर कर रहे हैं आपके साथ अपना फ्यूचर, अपनी लाइफ, बिल्कुल ये नया चैप्टर अपनी ज़िंदगी का वो आपके साथ प्लान ज़रूर कर रहे हैं, डेफिनेटली इसमें कोई शक नहीं है, but it will take some time. So already ये इंसान आपको अपनी फैमिली समझते हैं, अपना पार्टनर समझते हैं, um, आपके साथ अपनी हर खुशी, अपना हर चैलेंज शेयर करना चाहते हैं। आप उनके जहन में आते हैं, जब भी वो कुछ अचीव करते हैं उनका दिल होता है कि सबसे पहले वो आपके साथ शेयर करें। कोई तकलीफ़ उनकी ज़िंदगी में आती है तो उनका दिल करता है कि वो आपके साथ शेयर करें, आपको बताएं। सो चाहे आपकी लड़ाई हो, नाराज़गी हो, वट एवर, बट ये इंसान आ, कभी आपकी बुराई नहीं करेंगे आपके पीछे। So we have it is safe for you to love, oh my god wedding. So throughout इस रीडिंग में शादी शादी शादी, आज तो शादी वाली ही रीडिंग है। सो I know कि बहुत से लोग उस पॉइंट पर नहीं हैं अपनी ज़िंदगी के, बट जो लोग हैं और जिन लोगों की बहस चल रही है उनके पार्टनर के साथ, जो लोग इंतज़ार में हैं, आपके पार्टनर ने माइंड मेकअप कर लिया है, आ, उनकी नज़र में आप ही उनके लाइफ पार्टनर हैं, वो आप ही से शादी करना चाहते हैं, लॉन्ग टर्म आपके साथ चलना चाहते हैं, but they need some time. So लोग बहुत बहुत साल भी वेट करते हैं शादी होने का, एक दूसरे का साथ देते हैं। सो ये डिपेंड करता है आपकी क्या यूनिक सिचुएशन है आपके पार्टनर के साथ। So it is safe for you to love, they really feel कि आप, आप उनकी सेफ़ प्लेस हैं, सेफ़ हेवन हैं, um, कोई उनको हार्म नहीं है, आप कभी उनका फ़ायदा नहीं उठाएंगे, आपको उनसे कोई लालच नहीं है। सो वो बड़ा अच्छा फील करते हैं आपके बारे में। I don't know इस वक्त आप लोगों के दरमियान ये क्यों nocontact चल रहा है जब वो इतना अच्छा आपके लिए फील करते हैं और सोचते हैं। सो रीज़न कोई उनका अपना पर्सनल हो सकता है जिसकी वजह से आपका nocontact चल रहा है, और वो वही बात है कि उनका अपना प्रॉब्लम है कि वो कमिट नहीं करते हैं, मे बी उनको डर लगता है, वट एवर।
जो उनका कमिटमेंट इशू है। बट आई डोंट फील कि ये नॉन कमिटल एनर्जी है। आई जस्ट फील कि दे नीड सम टाइम। वो आप तक शायद इस बात को प्रॉपर वे में कन्वे नहीं कर पा रहे हैं, आपको हर्ट कर रहे हैं बार बार ये कह के कि मुझे कमिट अभी नहीं करना है, मुझे अभी शादी नहीं करनी है। वो किसी और वे में भी इस बात को आप तक कन्वे कर सकते थे, लेकिन उन्होंने हर्टिंग वे में शायद आपसे किया और इसलिए आप लोगों का nocontact चल रहा है। सो वो सोच रहे हैं कि बेहतर अल्फाज में, बेहतर तरीके से बिना आपको हर्ट किए वो ये बात आप तक कैसे कन्वे करें कि वो आपसे शादी करना चाहते हैं, आपसे वादा भी करेंगे, but they need some time more. उनको थोड़ा सा टाइम और चाहिए। दे नो, अब उनको इस बात में भी शर्मिंदगी होती है, मे बी ऑलरेडी जैसा मैंने कहा बहुत से लोग आप में से टाइम दे चुके हैं, अब वो शर्मिंदा भी होते हैं कि अब और कितना मैं इससे टाइम लूँ, right? But still they need time. और यही बात आ, वो आपसे कैसे कहें, उन्हें शर्मिंदगी होती है, फिर इस बात पर लड़ाई होती है। सो ये एक छोटी सी प्रॉब्लम आप लोगों के दरमियान चल रही है। सो ये इंसान आपसे कोई ना कोई वादा ज़रूर करेंगे, I really feel. Let's see उनका नेक्स्ट एक्शन। वो आपसे वादा करेंगे, आपको कोई ना कोई तसल्ली ज़रूर देंगे। देखते हैं कि वो आपसे कांटेक्ट कब करेंगे, उनका नेक्स्ट एक्शन क्या होने वाला है। उनका नेक्स्ट एक्शन, सो हमारे पास है bring love into the situation, new moon in Aquarius, the answers you need are coming, oh my god, full moon in Gemini. Gemini season, Aquarius season किसी के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, हो सकता है आप किसी जेमिनाई या एक्वेरियस से डील कर रहे हो, बट ज़रूरी नहीं भी है। सो आई फील के टेक्नोलॉजी के बारे में भी बताता है ये कार्ड। आई फील बहुत जल्द उनका टेक्स्ट, उनकी कॉल आपको आएगी। एंड विद दिस कार्ड आपके मन में जो भी सवालात चल रहे हैं, ये इंसान बहुत लविंगली, बहुत प्यार से हैंडल करेंगे। अब उनको रियलाइज़ हुआ है कि वो लविंग वे में भी आपको समझा सकते हैं ये बात। वही जो इशू था कमिटमेंट से रिलेटेड, शादी से रिलेटेड, जो वो आपको सही तरह कन्वे नहीं कर पा रहे थे, वो आपके सारे सवालों के जवाब देंगे। बहुत जल्द आपको आपके सारे सवालों का जवाब मिल जाएगा और बहुत लविंगली ये इंसान आपको समझाएंगे जो भी वो अपना पॉइंट ऑफ व्यू आप आपके पास रखना चाहते हैं। Next is you instinctively know what is right for you and you have the power to say no और to walk away at any time. So with this card आपको ये कहा जा रहा है कि आपके पास आपकी फ्री विल, आपकी पावर है, आप कभी भी खुद को बाउंड ना समझें। जो चीज़ आपको लगता है कि आपके लिए ठीक है आप स्टे करें उसमें, अगर आपको लगता है कि नहीं तो आप जब चाहें वॉक अवे कर सकते हैं, no matter what. And then freedom, there is nothing stopping you, the path is clear if you want it to be. So देखिए ये दोनों कार्ड्स आपको यही बता रहे हैं कि आपके पास आपकी फ्री विल है, आपकी फ्रीडम है, आपको कोई नहीं रोक सकता है। जो फैसला आप समझते हैं कि आपकी ज़िंदगी के लिए बेहतर है, आपने वही करना है। आपके लिए ये गाइडेंस आ रही है। And I feel with the freedom and power same चीज़ें आपके पर्सन के लिए भी हैं। उन्हें मे भी थोड़ी सी अपनी फ्रीडम चाहिए होती है, वो उन्हें नहीं पसंद कि उन्हें कोई कंट्रोल करे।
सो मे बी ये बात भी वो आप तक सही अंदाज में कन्वे नहीं कर पाए हैं आज तक। हमेशा डांट कर उन्होंने ऐसी बातें की हैं जैसे आपको हर्ट भी हुए हैं आप जिसकी वजह से। सो वो बेहतर अल्फाज चुनने की कोशिश करेंगे इस दफ़ा जब वो आपसे कम्युनिकेट करेंगे कि आपको हर्ट ना करें और अपना पॉइंट ऑफ व्यू भी समझा दें कि हर इंसान की अपनी स्पेस होती है। वो ये शायद समझाना चाहते हैं आपको और शायद आप अंडरस्टैंड करते भी हैं, बट वो कुछ हर्टिंग वे में करते हैं बातें। We have let go and romance. So आप जब थोड़ा सा लेट गो करेंगे तो आपकी ज़िंदगी में रोमांस आएगा, आपकी ज़िंदगी में ये हैप्पीनेस आएगी, लव आएगा। बट आपको थोड़ा सा सरेंडर करके चलना है, थोड़ा सा पेशेंस के साथ चलना है। आई नो ये वर्ड <laughs> नहीं पसंद होता है बहुत से लोगों को, but patience is the key. So I I really feel कि ये इंसान बहुत जल्दी आपसे कम्युनिकेट करेंगे, बहुत जल्दी। Two weeks, I don't know why मुझे फील हो रहा है टू वीक्स। कुछ लोगों के लिए तो दो घंटों में भी हो सकता है, मैक्सिमम टू वीक्स में मुझे लग रहा है ये इंसान आपसे कांटेक्ट कर लेंगे और आप अपना फोकस थोड़ा सा शिफ्ट करें। सो टू वीक्स में आपका इनसे कांटेक्ट हो जाएगा। ये इंसान आपको मनाएंगे, मनाएंगे इन सेंस आपको समझाएंगे अपना पॉइंट ऑफ व्यू। ज़रूरी नहीं है कि वो आपसे अपोलोजाइज़ करें, वो आपको अपना पॉइंट ऑफ व्यू समझाने की कोशिश करेंगे। जो सवालात आपके जहन में काफ़ी टाइम से घूम रहे हैं उनका जवाब वो फाइनली आपको देंगे। सो अब हम चैनल्ड मैसेजेस लेने लगे हैं आपके पार्टनर की तरफ से। अभी आज अगर वो आपसे कुछ कहें तो क्या कहेंगे, इसमें कोई पास्ट एनर्जी भी आ सकती है। सो इसके बाद आपका येस और नो क्वेश्चन होगा, लेटर्स और नंबर्स भी होंगे। सो आप अपना येस और नो क्वेश्चन भी अपने जहन में अभी से रख लीजिए। सो लेट्स सी ये क्या कहना चाहते हैं अभी आपसे। I can't handle the space between us, उनसे बर्दाश्त नहीं हो रहा आप लोगों के दरमियान जो दूरी आई हुई है, no contact उन्हें अफेक्ट कर रहा है। But now is not the right time. So देखिए ना, शादी के लिए, शादी के लिए now is not the right time, वो ये कह रहे हैं now is not the right time. फिर I want you to be always happy, वो चाहते हैं कि आप हमेशा खुश रहें। I want to hug you right now, so अभी इस वक्त उनका बहुत दिल कर रहा है कि वो आपको गले लगा लें, आपका भी दिल कर रहा होगा। I can't share you, I can't replace you with anything और एनी वन, वो आपको कभी किसी के साथ शेयर नहीं कर सकते, बांट नहीं सकते आपके प्यार को किसी के साथ भी, किसी भी चीज़ से, और आपको रिप्लेस भी नहीं कर सकते, कोई आपको रिप्लेस नहीं कर सकता। I need to be alone right now, so now is not the right time and I need to be alone. Alone रहना चाहते हैं फोर ऑफ सोर्ड्स के साथ, बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, अलोन रहकर क्लियरली सोचना चाहते हैं कि उन्होंने आगे कैसे चलना है, तो प्लान कर रहे हैं वो इस खामोशी में। आई कांट फॉरगेट यू, वो आपको नहीं भूल सकते हैं, चाह कर भी वो आपको नहीं भूल सकते हैं।
I admire you, adore you, appreciate you. Simply ये इंसान बहुत आपको पसंद करते हैं, आपको अप्रिशिएट करते हैं, आपकी एफर्ट्स को अप्रिशिएट करते हैं, भूले नहीं हैं आपके प्यार को। Your eyes are so deep, आपकी आंखें बहुत डीप हैं और बहुत खूबसूरत हैं। All I have is you and that is everything. So आप उनका सब कुछ हैं। दे रियली फील कि आप में उनकी पूरी दुनिया है, सब कुछ है। सोलमेट ट्विन फ्लेम, सो ये आपके सोलमेट ट्विन फ्लेम हो सकते हैं। I hate you the least, ये सबसे स्वीट मैसेज है। तो इसका मतलब ये है कि उन्हें आप पर बहुत सबसे कम गुस्सा आता है। मे बी आपके पर्सन बहुत गुस्से वाले इंसान है, बट आप पर सबसे कम आता है। I was overwhelmed, so maybe आपने शादी का पूछा, कन्फ्रंट किया किसी बात पर, उनके लिए इट वॉज टू मच, उनके पास कोई जवाब नहीं था, वो जल्दी से गायब हो गए, गोस्ट करने लग गए आपको। I am addicted to you, so ये इंसान आपसे एडिक्टेड भी हैं। Are you happy without me, so वो जानना चाहते हैं कि आप उनके बिना खुश हैं, क्या कर रहे हैं आप अपनी ज़िंदगी में, वो जानना चाहते हैं आप खुश हैं या नहीं। सो वो चाहते हैं कि आप हमेशा खुश रहें। सो अब हम आपके येस और नो क्वेश्चन पर आने लगे हैं, इसलिए मैं इन कार्ड्स को साइड पर रखने लगी हूँ <clears throat> बिकॉज़ यहाँ पर हमारा पेंडुलम आएगा। सो, आप अपने येस एंड नो क्वेश्चन को अपने जहन में रख लीजिए। साथ आपके लिए लेटर्स और नंबर्स होंगे। आपका नेम इनिशियल, आपके पार्टनर का, किसी का पूरा नाम भी आ सकता है, life path number, house number, car number, कुछ भी। सो लेट्स सी, शुरू करते हैं येस एंड नो से। सो हमारे पास है six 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 Q M R V, number seven X D. So आपका आंसर है no, it's a no way. So no का मतलब ये भी होता है कि now is not the right time. अगर आप नो देखकर सैड हुए हैं। आई नंबर एट, मेरे जहन में एम आर आई पता नहीं क्यों आया, मे बी किसी को स्पाइन का कोई इशू हो, उन्हें अपना एम आर आई करवाने की ज़रूरत है। Six D P M R, फिर एम आर आ गया और ये देखें इसके आगे आई लगा दें तो एम आर आई हो गया। तो मे बी किसी को ज़रूरत है एम आर आई करवाने की। Three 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 M T A V G W Q M number seven Y E B H O C R X three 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 G Y number four B. Next is Z K E B number one two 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 number eight. Next is I M F C Y and N. So ये आपके लेटर्स और नंबर्स हैं, देख लीजिए कैसे आपसे मैच करते हैं। और ये आपकी रीडिंग थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा, पसंद आया, मुझे आपने ज़रूर बताना है कमेंट सेक्शन में। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, share कीजिएगा, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जाते जाते एक मरतबा फिर से जो लोग ईद सेलिब्रेट कर रहे हैं, आप सबको मेरी तरफ से बहुत बहुत ईद मुबारक। मेरी आप सब लोगों के लिए बहुत दुआ है कि ये दिन आपके लिए ढेर सारी खुशियाँ लेकर आए, बल्कि हर दिन आपके लिए सेलिब्रेशन का दिन हो, ईद का दिन हो। और जो लोग अपने लव्ड वंस से दूर हैं उनका रिकनसाइल हो जाए, उन वो मिल जाएं, उनका यूनियन हो जाए। आई रियली होप। और साथ ही साथ मैं हमेशा आपके लिए दुआ करती हूँ कि जो भी आप अपनी ज़िंदगी में मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, न्यू लव, ट्रू लव आपकी ज़िंदगी में ज़रूर मैनिफेस्ट हो और ज़रूर होगा, क्योंकि you are worthy of love and you are lovable. अपने आप को ये ज़रूर बताया करें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। I see you in my next video. Till then, love you lots, bye bye.